एक बार जोरदार तालियां ladies and gentlemen, for sir Salman Khan.
बहुत लोग ये बात नहीं जानते कि मैंने काफी फिल्में मुझे ऑफर हुई और मैंने मना कर।
लंबे अरसे के बाद अपनी फेवरेट एक्ट्रेस को मिले salman khan. लोकमत अवार्ड फंक्शन के दौरान raveena tandon ने सलमान को देखते ही लगाया गले। इन दिनों बॉलीवुड एक्टर salman khan खबरों में अहम मुद्दा बने हुए हैं। पिछले काफ़ी दिनों से salman khan अपनी फिल्मों को लेकर और फिर एक बार बिग बॉस में अपनी धमाकेदार वापसी को लेकर खबरों में बने हुए हैं। लेकिन अब सोशल मीडिया से लेकर हर जगह salman khan अपनी पुरानी दोस्त कह लो या उनकी फेवरेट हीरोइन raveena tandon से मिलने के बाद काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं। आप सबने salman khan और raveena tandon की फिल्म अंदाज अपना अपना तो ज़रूर देखी होगी, जहां salman khan raveena tandon की एक्टिंग ने सबका दिल जीत लिया था और इन दोनों की जोड़ी को भी लोगों ने काफ़ी पसंद किया था। काफ़ी वक्त हो चुका है लेकिन सलमान और रवीना एक दूसरे को वक्त ना मिलने पर कभी नहीं मिल पाए और यहाँ तक कि इस फिल्म के बाद वह किसी भी फिल्म में एक साथ नजर नहीं आए हैं। लेकिन अब लंबे अरसे के बाद raveena tandon salman khan को मिली है तो जब raveena tandon सलमान से मिलती है तो उनका रिएक्शन सलमान को देख पूरा बदल जाता है। लोकमत अवार्ड फंक्शन के दौरान यहां salman khan की मुलाकात raveena tandon से हुई। यहां लंबे वक्त के बाद एक दूसरे को देख रवीना और सलमान काफ़ी खुश हो गए। इन दोनों से जुड़ी कई तस्वीरें और वीडियोस भी सामने आए हैं, जिसमें यह दोनों साथ में खड़े स्माइल देते दिख रहे हैं और एक दूसरे को गले भी लगा रहे हैं। बता दें कि raveena tandon काफ़ी लंबे समय से फिल्मी पर्दे से दूर रही है, लेकिन जब केजीएफ चैप्टर 2 में प्रधानमंत्री के किरदार में दिखी तो लोगों ने प्रधानमंत्री के किरदार में उनको खूब पसंद किया। इसके बाद नेटफ्लिक्स की वेब सीरीज चाणक्य में पुलिस अधिकारी की भूमिका में भी उन्होंने अपना प्रभाव छोड़ा। अब हिंदी सिनेमा में बड़े पर्दे पर उनकी ज़बरदस्त वापसी फिल्म पटना शुक्ला से होने जा रही है। वहीं salman khan की बात करें तो salman khan इन दिनों अपने चर्चित रियलिटी शो बिग बॉस को लेकर काफ़ी सुर्खियों में हैं। वह जल्द किसी का भाई किसी की जान में बड़े पर्दे पर वापसी करेंगे।